हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को आपके अपने YouTube channel Murari aspirant of upsc में स्वागत है। आज हम फिर से उपस्थित हैं कुछ ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर जो कि भारत के राज व्यवस्था इंडियन पॉलिटी से लिया गया है, जो एम लक्ष्मीकांत सर के द्वारा लिखा गया था। ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है। अगर आप किसी भी प्रकार की प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो चलते हैं अपने प्रश्नों की ओर। आज का पहला प्रश्न है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 123 के तहत अध्यादेशों को जारी करने की शक्ति निम्नलिखित में से किसके पास है? ऑप्शन ए लोकसभा अध्यक्ष, ऑप्शन बी राज्यसभा के सभापति, ऑप्शन सी राष्ट्रपति और ऑप्शन डी महान्यायवादी। ये प्रश्न जो है ssc के एग्जाम में 2019 में पूछा गया था। तो दोस्तों इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी राष्ट्रपति। अगला प्रश्न है, भारत के निम्नलिखित राष्ट्रपतियों में से कौन एक कुछ समय के लिए गुट निरपेक्ष आंदोलन के महासचिव भी थे? Option A doctor Sarvepalli Radhakrishnan, option B Varahagiri Venkata Giri, option C Giani Zail Singh और option D doctor Shankar Dayal Sharma. ये प्रश्न जो है ias के एग्जाम में 2009 में पूछा गया था। दोस्तों इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी ज्ञानी जैल सिंह। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के 70वें संशोधन द्वारा भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में जिन दो केंद्र शासित प्रदेशों को भाग लेने का अधिकार दिया गया है वे हैं ऑप्शन ए दिल्ली तथा चंडीगढ़, ऑप्शन बी दिल्ली तथा पुदुचेरी, ऑप्शन सी दिल्ली तथा दमन व दीव और ऑप्शन डी चंडीगढ़ तथा पुदुचेरी। ये प्रश्न जो है uppcs के एग्जाम में 2018 में पूछा गया था। दोस्तों इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी दिल्ली तथा पुदुचेरी को। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसी भौगोलिक क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित करने का संवैधानिक अधिकार किसको है? ऑप्शन ए राज्यपाल को, ऑप्शन बी मुख्यमंत्री को, ऑप्शन सी प्रधानमंत्री को और ऑप्शन डी राष्ट्रपति को। ये प्रश्न uppcs के एग्जाम में 2006 में पूछा गया था। मैं इसलिए इसमें किस वर्ष पूछा गया है ये टाइप कर देता हूँ जिससे कि आप लोगों को ये पता चल सके कि किस वर्ष किस प्रकार का क्वेश्चन पूछा गया था और ये आप लोगों को फायदे, बहुत फ़ायदा होगा आप लोगों के लिए। तो दोस्तों इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी राष्ट्रपति को। अगला प्रश्न है, भारत के पहले राष्ट्रपति के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का चुनाव किया गया था। ऑप्शन ए निर्वाचक मंडल द्वारा, ऑप्शन बी भारत की जनता द्वारा, ऑप्शन सी संविधान सभा द्वारा और ऑप्शन डी संसद द्वारा। ये प्रश्न ssc के एग्जाम में 2007 में पूछा गया था। दोस्तों इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी संविधान सभा द्वारा। अगला प्रश्न है, भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचन होता है। ऑप्शन ए संसद के दोनों सदन द्वारा, ऑप्शन बी संसद के दोनों सदनों तथा विधानसभाओं द्वारा, ऑप्शन सी भारत के राष्ट्रपति द्वारा और ऑप्शन डी लोकसभा के सदस्य द्वारा। ये प्रश्न जो है जेपीएससी यानी कि झारखंड पब्लिक सर्विस कमीशन के एग्जाम 2003 में पूछा गया था और uppcs के एग्जाम में 2012 में पूछा गया था। दोस्तों इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए संसद के दोनों सदन द्वारा। अगला प्रश्न है, भारत के उपराष्ट्रपति को पदच्युत करने का संकल्प निम्नलिखित में से कहाँ प्रस्तावित किया जा सकता है? ऑप्शन ए केवल लोकसभा में, ऑप्शन बी संसद के किसी भी सदन में, ऑप्शन सी संसद की संयुक्त बैठक में और ऑप्शन डी केवल राज्यसभा में। ये प्रश्न ias 2004 में पूछा गया था। दोस्तों इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी केवल राज्यसभा में। अगला प्रश्न है, भारत का उपराष्ट्रपति किसका पदेन सभापति होता है? Option A Lok Sabha, option B Vidhan Sabha, option C Rajya Sabha और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। ये प्रश्न उत्तर प्रदेश के पुलिस के एग्जाम सब इंस्पेक्टर के एग्जाम में 2009 में पूछा गया था। दोस्तों इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी राज्यसभा। अगला प्रश्न है, राज्यसभा में सीटों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? Option A 250, option B 275, option C 300 और ऑप्शन डी 500। ये प्रश्न भी है ssc के एग्जाम में 2015 में पूछा गया था। दोस्तों इस प्रश्न का आंसर आप लोगों को कमेंट करके बताना है कि राज्यसभा में सीटों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है। अगला प्रश्न है, बिहार में लोकसभा के 40 सीटें हैं, राज्यसभा के कितने सीटें बिहार में हैं? Option A 12, option B 14, option C 15 और ऑप्शन डी 16। ये प्रश्न जो है BSSC Bihar staff service selection commission 2015 के एग्जाम में पूछा गया था।
दोस्तों, इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सोलह। अगला प्रश्न है, राज्यसभा का सभापति कौन होता है? ऑप्शन एक लोकसभा अध्यक्ष, ऑप्शन बी उपराष्ट्रपति, ऑप्शन सी प्रधानमंत्री और ऑप्शन डी राष्ट्रपति। ये जो है प्रश्न बीपीएससी में 2002 में और railway के एग्जाम में 2005 में पूछा गया था। दोस्तों, इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी उपराष्ट्रपति। अगला प्रश्न है, राज्यसभा धन विधेयक पर अपनी सहमति कितने दिनों तक रोक सकती है? ऑप्शन ए चौदह दिन, ऑप्शन बी पंद्रह दिन, ऑप्शन सी तीस दिन और ऑप्शन डी अठारह दिन। ये प्रश्न भी है सी ए पी एफ के एग्जाम में 2015 में पूछा गया था। दोस्तों, इस प्रश्न का आंसर जो है आप लोगों को कमेंट करके बताना है कि राज्यसभा धन विधेयक पर अपनी सहमति कितने दिनों तक रोक सकती है। अगला प्रश्न है, राज्यसभा कब भंग की जा सकती है? ऑप्शन ए पाँच वर्ष बाद, ऑप्शन बी राष्ट्रपति के शासन में, ऑप्शन सी संकटकालीन स्थिति में और ऑप्शन डी राज्यसभा कभी भंग नहीं की जा सकती है। ये प्रश्न ias के एग्जाम में उन्नीस सौ तिरासी और चौरासी यानी कि दो वर्ष जो है लगातार रिपीट हुआ है ये प्रश्न। दोस्तों, इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी राज्यसभा कभी भंग नहीं की जा सकती है। अगला प्रश्न है, हमारे संविधान का के अनुसार राज्यसभा का कार्यकाल ऑप्शन ए दो वर्ष में एक बार समाप्त हो जाती है, ऑप्शन बी प्रत्येक तीन वर्ष में समाप्त हो जाती है, ऑप्शन सी प्रत्येक छः वर्ष में समाप्त हो जाता है और ऑप्शन डी समाप्त होने का विषय नहीं है। ये प्रश्न बीपीएससी में 2008 में पूछा गया था। दोस्तों, इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी समाप्त होने का विषय नहीं है। अगला प्रश्न है, राज्यसभा का विशिष्ट क्षेत्र अधिकार होता है। ऑप्शन ए नए राज्यों के निर्माण में, ऑप्शन बी युद्ध घोषणा करने में, ऑप्शन सी वित्तीय आपात में और ऑप्शन डी राज्य सूची के बीच किसी विषय पर संसद को कानून बनाने की प्राधिकृत करने में। ये प्रश्न जो है सीडीएस के एग्जाम एग्जाम में 2019 में पूछा गया था। दोस्तों, इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी राज्य सूची के किसी विषय पर संसद को कानून बनाने के लिए प्राधिकृत करने में। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। आशा करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें ताकि उन्हें भी मदद मिल सके। और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के घंटे के बटन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि हमारी नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। मैं ऐसी ही नई नई वीडियो आप लोगों के लिए लाता रहूँगा। ऐसे ही हमें सपोर्ट करते रहें। Thank you.